Subscribe करें हमारे YouTube channel Sadhana gold को और पाएं वीडियो सबसे पहले। और हाँ, bell icon दबाना ना भूलें।
देखिए, हम जो भी कार्य करते हैं उसकी सफलता ना हो पाने में एक कारण यह हो सकता है कि हमने जो प्रयास किया है उसमें कुछ ना कुछ कमी रह गई है। हर असफलता के बाद, हर असफलता के बाद यह सोचना चाहिए कि कार्य किए जाने के प्रयास में कहीं ना कहीं कमी रह गई, क्योंकि ऐसा नहीं है कि हम पूरे मन से, पूरी लगन से कोई कार्य करें और वो सफल ना हो। सफल अवश्य होगा, आप प्रयास करते रहें। सबके मूल में ठाकुर जी हैं, ऐसा मानते हुए करें। हमें यह भी निश्चय करना अनिवार्य है कि हमें किन कार्यों को अधिक महत्वपूर्ण समझना है, किसको नहीं। देखो, जीवन में समय सीमित है, सबके पास 24 घंटे हैं दिन भर में, रात भर में, दिन रात में 24 ही घंटे हैं। एक निश्चित समय सबके पास है। कोई लोग उतने ही समय का उपयोग करके बहुत सारी उपलब्धियां हासिल कर लेते हैं, किसी लिए वो, वो समय बहुत छोटा पड़ता है, बहुत कम लगता है। कारण क्या है? हम लोग समय का मैनेजमेंट, टाइम मैनेजमेंट, किस कार्य को वरीयता देनी है, किस कार्य को नहीं देनी है, तो कार्य की अपस, कार्य की असफलता में हमारा प्रयास कुछ कमजोर रह गया, ऐसा मान करके हताश नहीं होना चाहिए, पुनः पुनः प्रयास करते रहना चाहिए। निश्चित हमारी कार्य सफल होगा। कार्य की सफलता के लिए हमें निरंतर प्रयत्नशील रहना चाहिए। आप देखेंगे एक छोटी सी चींटी, कोई दाना उसको मिल गया, लेकर जा रही है, बार बार ऊपर चढ़ती है, गिर जाती है, बार बार चढ़ती है, गिर जाती है, लेकिन वो अपना प्रयास नहीं छोड़ती। और एक अंतिम प्रयास वो होता है कि उस दाने को, उसको लेकर के वो चढ़ जाती है, अपनी मंजिल तक पहुंच जाती है। तो हम अपने प्रयासों में लगे रहें, निश्चित सफलता प्राप्त होगी।